Good evening everyone, welcome to A&M civil और मैं हूं आपके साथ ASHWANI SHARMA। कैसे हो सब लोग? सॉरी थोड़ा डिले हो गया, पीपीटी तैयार नहीं हुई थी एक्चुअली, ठीक है, तो, अ, उसके लिए अभी साढ़े नौ बजे क्लास शुरू करनी पड़ी है हमें। तो एक बार जल्दी से बताइए, क्या सब लोग ठीक हैं? सब लोग आवाज़, ऑडियो वीडियो सबको क्लियर आ रही है? जल्दी से बताइए भाई एक बार मेरे को, सब लोग एक बार जवाब दीजिए, जल्दी से जवाब बताओ भाई एक बार जल्दी से। क्या सब लोगों को ऑडियो वीडियो क्लियर है? क्लास को करते हैं शुरू। हाँ चलिए, सब क्लियर है ना? पीपीटी क्या है? अरे पीपीटी मतलब क्वेश्चंस तैयार नहीं किए थे। मैं बहुत अच्छा हूँ। चलिए यार सब शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। आ, पहला क्वेश्चन हमारा है आज, एक सेकेंड, हम्म, हाँ भाई पहला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, अ, जो UPSSSC-JE का 2016 में पूछा हुआ है। फिल इन दी ब्लैंक्स है। Dash is used to measure horizontal and vertical angles. इनमें से कौन सी, अ, कौन सा डिवाइस जो है बेसिकली हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल्स मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? जल्दी बताइए। हाँ जी हेलो, सब लोगों को हेलो भाई। हाँ जी यश, सब लोगों को हेलो। चलिए जल्दी से जवाब दीजिए भाई सब लोग। Dash is used to measure horizontal and vertical angles. आपके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल्स मेजर करने के लिए क्या चीज इस्तेमाल करी जाती है? हाँ नो लेट, बिल्कुल क्विक स्टार्ट कर रहे हैं, बिल्कुल। तिरछा क्वेश्चन आ रही है, ऐसे ही है यार, अब जैसा क्वेश्चन पेपर मुझे मिला उस हिसाब से मैंने कर दिए। टाइमिंग की वजह से जैसा मिलता है यार आप लोगों को क्वेश्चंस मिल जाने चाहिए, बस उतना काफी है। जल्दी बताइए यार, आंसर बताओ भैया, आंसर बताइए जल्दी से। हाँ जी हेलो मुन्ना पंडित, कैसे हो? थियोडोलाइट आ रहा है ना आंसर, चलिए बहुत अच्छे। थियोडोलाइट हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल भी दोनों एंगल्स हमें मेजर करके देता है, ठीक है। तो यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगे भी, तो बाइलिंगुअल हो जाएगा हमारा पेपर, दोनों बच्चों को क्लियर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2, where should you implement the steel reinforcement in a singly reinforced beam. हमें सिंगली रीइंफोर्स्ड बीम के अंदर रीइंफोर्समेंट कहां पर देनी चाहिए? न्यूट्रल जोन में, compressive zone, tensile zone, both tensile and compressive zone. बताइए सिंगली रीइंफोर्स्ड बीम के अंदर हमें कहां पे रीइंफोर्समेंट देनी चाहिए?
<laughs> हाँ आंसर मार्क नहीं है ना, हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छे। चलिए बताइए जल्दी बोलिए भाई। सेकंड का आंसर आ रहा है C, tensile zone. Okay please एक सेकंड, हाँ एक सेकंड क्या दो सेकंड लो भैया आप। पीयूष का आंसर आ रहा है सी, हंड्रेड परसेंट बोल रहे हैं। अच्छा हाँ शेयर कर दो, बिल्कुल शेयर कर दो अच्छे से, और जितने बच्चे देख रहे हैं एक बार लाइक भी कर दो भाई, ठीक है। चलिए यहाँ पे हमारा जो स्टील रीइंफोर्समेंट दी जाती है, स्टील दिया ही कहाँ पे दिया जाता है, आ, क्यों जाता है? क्योंकि टेंशन में वीक होता है हमारा कंक्रीट, तो कंक्रीट अब सिंगली रीइंफोर्स है तो अब दिया कहाँ जाएगा, जहाँ पे टेंसाइल स्ट्रेसेस आ रही होंगी, मतलब टेंसाइल जोन के अंदर, ठीक है। वेरी गुड, हाँ जी बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर थर्ड बताइए, फिल इन the blanks है with the correct answer. Dash EDMs can be used up to a range of 100 kilometre while dash type is used with a range up to 3 kilometres. आपकी कौन सी ईडीएम जो है आपकी वो 100 किलोमीटर की रेंज के लिए इस्तेमाल करी जाती है और कौन सी आपकी 3 किलोमीटर की रेंज वाली है, बताइए भाई। हाँ tensile strength of concrete is weak, that's why, बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड भी पीयूष। यहाँ पे बताइए आप लोग कि कौन सी ईडीएम आपकी रेंज 100 किलोमीटर वाली है और कौन सी 3 किलोमीटर रेंज वाली है, बोलिए। आंसर आ रहा है डी, माइक्रोवेव है आपकी 100 वाली और इंफ्रारेड आ रही है 3 किलोमीटर। वेरी गुड, बहुत अच्छे यार। हम्म पीयूष का भी आंसर यही आ रहा है, मोहम्मद असद का भी आ रहा है आंसर, बिल्कुल बहुत अच्छे। जल्दी बताओ बाकी सब लोग, बाकियों का बाकियों का आंसर क्या आ रहा है? डी आ रहा है ना सबका, हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे। माइक्रोवेव हमारी जनरली कौन सी होती है जिनकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है, हंड्रेड किलोमीटर तक यूज़ कर सकते हैं हम, इलेक्ट्रॉनिक डिस्टेंस मेजरमेंट, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है, which among the following is a constituent of a good brick. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ infrared is also used in TV remotes, बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए कम रेंज होती है। बहुत अच्छे, वेरी गुड यार। हम्म <clears throat> चलिए बताओ यार जल्दी बोलो, कौन सा कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट आपका गुड ब्रिक अर्थ का कंपोनेंट होता है इसमें? सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है। एल्यूमिना, स्टील, गोल्ड, कॉपर, कौन सा होता है?
निक थ्योरी क्लास का, थ्योरी क्लास यार अभी आजकल नहीं हो पा रही टाइमिंग की वजह से। मंडे से हम, मैं कोशिश करूंगा कि मंडे से आ, करेंगे थ्योरी क्लास भी शुरू, ठीक है, मंडे से करेंगे शुरू। फोर्थ का आंसर आ रहा है ए, चलिए बहुत अच्छे। किसी का गोल्ड आंसर आ रहा है तो बताओ भाई, कोई ऐसा बच्चा है जिसका गोल्ड आ रहा है आंसर? मिट्टी में मतलब सोना लेके घूम रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव बताइए, mansard truss is a combination of dash and dash trusses. Mansard trusses आपकी इनमें से किसकी कॉम्बिनेशन होती है, कौन कौन सी ट्रसेस से मिलकर मैंसार्ड ट्रस जो है बनती है? बताओ भाई जल्दी बोलो। मैंसार्ड ट्रस हमारी इनमें से किसकी कॉम्बिनेशन होती है, किस किस से मिलके बनती है मैंसार्ड ट्रस? फिफ्थ का आंसर बताइए सब लोग। Purlin roof, queen post, sloped king post, sloped queen post, strutting king post, king post या फिर क्वीन पोस्ट, बताइए इनमें से किसके कॉम्बिनेशन से मैंसार्ड ट्रस जो है वो बनती है? मोहम्मद असद का आंसर आ रहा है डी, अच्छा वेरी गुड। गोल्ड फिर तो दुबई का ईटा होगा। <laughs> दुबई में भी नहीं मिलते यार आदित्य, दुबई में भी ईंट में गोल्ड नहीं मिलाते वो। जल्दी बताइए भाई, फिफ्थ का आंसर आ रहा है सबका डी आ रहा है मोस्टली। हम्म फिफ्थ का बी आ रहा है, नहीं बी नहीं होगा आपका, किंग पोस्ट और क्वीन पोस्ट, ठीक है, इनसे मिलके आपकी मैंसार्ड ट्रस जो है वो बनती है, ठीक है। ये होता है मैंसार्ड रूफ ट्रस या मैंसार्ड ट्रस। तो यहाँ पे आपकी किंग पोस्ट भी आ जाती है और क्वीन पोस्ट भी आ जाती है, ठीक है। इन दोनों से मिलके it is a combination of king post and queen post truss. तो मैंसार्ड ट्रस आपकी वही होती है। ट्वेंट क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। Fine aggregate can pass through I S sieve size of. Fine aggregate हमारे कौन से सीव से पास कर सकते हैं बताइए। हम्म पीयूष डी आंसर था, बिल्कुल करेक्ट था। अब इसका आंसर बताइए भाई सब लोग कि फाइन एग्रीगेट हमारे कौन सी I S सीव से पास कर सकते हैं। फाइन एग्रीगेट किसको बोलते हैं हम? थर्टीन एम एम की, टेन एम एम की, four point seven five M M या फिर फिफ्टीन एम एम। कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी का पीडीएफ प्रोवाइड करा दीजिए। कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी का चलो अगर होगा तो मैं आपको भेज दूंगा, मतलब ग्रुप में भेज देंगे, टेलीग्राम के ग्रुप में ज्वाइन कर लेना। 4.75 आंसर आ रहा है, सी आंसर क्या है? हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। 4.75 से नीचे फाइन रहता है, उससे ऊपर आपका कोर्स रहता है, ठीक है, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर सेवन बताइए, you have a plain and reinforced concrete footing leaning on the ground, which of the following limitations, uh, limitations you should, uh, should you maintain for the thickness at the edge of the footing? Basically आपसे पूछ रहा है कि थिकनेस एज फुटिंग की एज पे आप कितनी रखते हो अगर प्लेन और रीइंफोर्स्ड कंक्रीट फुटिंग आपके पास है, ग्राउंड के ऊपर है। जल्दी बताओ भैया, थिकनेस आपकी कितनी रहनी चाहिए एज के ऊपर? Should be more than और इक्वल टू 35 सेंटीमीटर, 40, 15 या फिर 25, बताइए। आपकी फुटिंग की जो थिकनेस आती है, मिनिमम थिकनेस जो है वो आपकी कितनी आती है? Thickness of, uh, thickness at the edge of footing कितनी मेंटेन करेंगे? Thickness at the edge of footing, answer आना चाहिए सेवंथ का सब लोगों का। अभिषेक जायसवाल का आ रहा है 150 एम एम, बहुत अच्छे, वेरी गुड यार। आदित्य का भी आ रहा है सी 115 सेंटीमीटर, हाँ बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड। आपके 15 सेंटीमीटर जब आपका सिंपल प्लेन ग्राउंड की बात करी जाए तो उस समय, हाँ बहुत अच्छे, सबका आंसर सही आ रहा है 15 सेंटीमीटर, ठीक है। जब आपकी रेस्टिंग ऑन the soil है और अगर आपकी पाइल्स के ऊपर रखी हुई है फुटिंग, मतलब पाइल्स के ऊपर आपने कंस्ट्रक्शन करी है तो आपकी 300 एम एम हो जाएगी, ठीक है। दोनों वैल्यूज आप याद रखना, इंपॉर्टेंट वैल्यूज हैं, पूछ लेता है आपसे। तो 15 एम एम और 30, मतलब 150 एम एम और 300 एम एम। क्वेश्चन नंबर 8 आपका पूछा गया है UPSSSC-JE के अंदर, which of the following foundations is adopted where the loose soil extends to a great depth? हम्म, सबका आंसर सही था सी, वेरी गुड। अब क्वेश्चन नंबर 8 का जवाब दीजिए, which of the following foundations is adopted where the loose soil extends to a great depth? इनमें से कौन सी आपकी फाउंडेशन अडॉप्ट करी जाएगी जब आपकी लूज मिट्टी ज्यादा गहराई तक मिलती है? ठीक है, ज्यादा ढीली मिट्टी बहुत गहराई तक फैली होती है, वहां निम्न में से कौन सी नींव को अपनाया जाता है, बताइए भाई। अब हिंदी वाले भी परेशान नहीं होंगे, एटलीस्ट हिंदी वालों के लिए भी यहाँ पे आपका क्वेश्चन जो है मिल गया है। एट्थ का सबका आंसर डी आ रहा है भाई, डी आ रहा है पाइल फाउंडेशन। अभिषेक जायसवाल का आ रहा है राफ्ट फाउंडेशन। बाकी बताओ भाई, अजय डो, अजय डोभाल का आ रहा है डी, आदित्य का डी, मोहम्मद का भी डी आ रहा है, अमित कुमार का भी डी, तो बिल्कुल डी कर देते हैं भाई। पाइल फाउंडेशन का इस्तेमाल किया जाता है। राफ्ट जनरली हमारी तब करी जाती है जब हमारे, अ, आइसोलेटेड फुटिंग जो है वो बहुत ज़्यादा आती हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ कॉलम्स आते हैं तो उस समय हम उसको प्रोवाइड करते हैं।
हाँ बट उसमें और डेप्थ भी शैलो रहती है हमारी, ठीक है, वेरी गुड, पाइल फाउंडेशन हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पे, fill in the blank with the correct answer. Velocity correction is applied to account for. आपकी वेलोसिटी करेक्शन इनमें से किस चीज के लिए करी जाती है, ये आप लोगों का होमवर्क है और होमवर्क आप लोग बड़े शैतान हो गए हो, करते नहीं हो। कमेंट करके जरूर बताना पड़ेगा कि आपका वेलोसिटी करेक्शन फैक्टर क्यों लगाया जाता है बेसिकली, ठीक है। आंसर मिल जाएगा बट आपका कमेंट करना पड़ेगा आप लोगों को, होमवर्क क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे आपका, match the name of phenomenon with their respective definitions. यहाँ पे थोड़ा उटपटांग सा दिया हुआ है, as it is question paper की ही uh, मतलब इमेज है। तो एक आपका यहाँ पे कोएगुलेशन है जिसको मैच करना है, दूसरा है डिसइंफेक्शन, तीसरा है फ्लोक्यूलेशन और फोर्थ है सेडिमेंटेशन। ये चार आपके यहाँ पे प्रोसेसेस दिए हुए हैं और यहाँ पे आपके नंबर वन टू थ्री फोर ये चार आपको इसके डेफिनेशंस दी हुई हैं बेसिकली। तो आपको मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन करना है कि कोएगुलेशन में क्या होता है, डिसइंफेक्शन, फ्लोकुलेशन और सेडिमेंटेशन में क्या होता है। तो मैं इसको मैच करिए जल्दी से और मुझे आंसर बताइए भाई, आंसर कमेंट करो जल्दी से जल्दी। अच्छा छोटा है क्या, जूम कर देता हूँ, चलो हाँ बिल्कुल बहुत अच्छे, इसको सही किया बताया आपने। ये लीजिए जूम कर दिया मैंने, आंसर बताइए अब यहाँ पे आपकी आंसर क्या होगा। ये लो, ठीक है, जूम हो चुका है। अभी आप आंसर बताइए कि आंसर क्या आएगा यहाँ पे भाई। टेंथ का बी आ रहा है, ए का टू आ रहा है, कोगुलेशन, केमिकल्स एडेड, अच्छा ए का टू हो गया, बी का डिसइंफेक्शन का थ्री, क्लोरीन, हम्म, और सी का है फ्लोक्यूलेशन का क्या दिया हुआ है फोर, तो mixes the water with large paddles, C four, हाँ वेरी गुड भाई, सबका आ रहा है आंसर। एक बार जल्दी बताओ भी, बाकी बच्चे भी जल्दी जल्दी मैच द फॉलोइंग करिए, जल्दी जल्दी मैच करो। आंखें कमजोर हो गई हैं ऑनलाइन पढ़ते पढ़ते, नौकरी भले ही अभी भी दूर लग रहा है। नहीं नहीं, जब अरे जिस दिन नौकरी मिलेगी उस दिन देखना आपको ज्यादा दिखने लग जाएगा, ठीक है। जिस दिन नौकरी मिलेगी उस दिन सब कुछ वापिस आ जाएगा, खोया हुआ जो भी आपकी चीजें खोई हैं अभी तैयारी के समय सब आ जाएगा, ठीक है भाई। कोएगुलेशन आपका बेसिकली क्या होता है, कोएगुलेशन है केमिकल्स एडेड, ठीक है, जो केमिकल्स ऐड करते हैं। डिसइंफेक्शन हम करते हैं क्लोरीन से, ओजोन से, इन सब चीजों से, ठीक है। फ्लोक्यूलेशन का होता है हमारा मिक्सेस दी, मतलब पानी को मिक्स करना बेसिकली। सेडिमेंटेशन होता है कि allowing allowing the remaining particles. तो ये हो गया हमारा two three four, two three four one, ये आंसर बी।
ठीक है, हाँ सबका आंसर सही आ रहा था भाई, वेरी गुड यार। क्वेश्चन नंबर इलेवन का बताइए, ये भी मैच द फॉलोइंग आ गया, इसको भी जरा जूम कर देते हैं, जूम कर देते हैं इसको भी। तो यहाँ पे आपकी सीमेंट सैंड एग्रीगेट दिया हुआ है बेसिकली कि सीमेंट सैंड और एग्रीगेट है कंक्रीट का, उनकी रिस्पेक्टिव रेशियोज के साथ में आपको यूजेस के साथ मैच करना है ये कि आपका कौन सा कहाँ पे यूज किया जाएगा। ठीक है, <clears throat> मतलब one, one ratio five ratio ten, one is to five is to ten की जो रेशियो है ये आपकी कहाँ इस्तेमाल करी जाएगी, one is to two is to two, one two four का रेशियो कहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा, इनके यूसेज के हिसाब से मैच करना है आपको। तो ए बी सी डी में से आंसर बताइए कि कौन सा आपका करेक्टली मैच होगा यहाँ पे। ठीक है, जल्दी से एक बार मैच करके बताइए यहाँ पे कि ए बी सी डी में से कौन सा आंसर मैच करने के बाद आपका करेक्ट आएगा। पहला ऑप्शन है for heavy walls, foundations, footings etcetera, मतलब ये भी एक बार हाईलाइट कर देता हूँ क्योंकि ये, ये इसमें एक्चुअली थोड़ा सा ना पे-, क्वेश्चन पेपर में ही मिक्स करके दिया हुआ है। ये ऑप्शन है आपके जो मैच करने हैं, ठीक है, मतलब कॉलम वन के और कॉलम टू आपका सेकंड है। सौरभ गर्ग बोल रहे हैं कट ऑफ क्या हो सकती है UPSSSC-JE की। एक बार पेपर डिस्कस कर लें फिर उसके बाद कट ऑफ भी कर लेंगे भाई। ठीक है, आज पूरा नहीं कर पाएँगे पेपर, बट कुछ पेपर कर लेते हैं, दो, दो तीन दिन लग जाएँगे हमें करने में ही, अदरवाइज बहुत लंबी क्लास हो जाएगी, फिर डिस्कस कर लेंगे। <clears throat> बताओ यार आंसर बताइए। इलेवेंथ का डी आ रहा है मोस्टली का, डी का आंसर क्या है, चलो डी देखते हैं। ए का आंसर आ रहा है फोर, फोर हैवी लोडेड, अच्छा। बी का आ रहा है थ्री और डी का आ रहा है one, for heavy walls foundations, ठीक है। सी का आ रहा है टू, हाँ बहुत अच्छे, डी आंसर हो जाएगा हमारा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। हम्म, वेरी गुड, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको देख सकते हो, one is to five is to ten का आपका किसके लिए, मास कंक्रीटिंग के लिए किया जाता है, और वन टू फोर का जो है आपका वो जनरल वर्क्स के लिए किया जाता है। अगर ये दोनों पता है तो आप इनके हिसाब से भी कर सकते हो, ठीक है। मतलब आपको अगर इसका पता है और इसका पता है, सी और डी से अगर आप कर सकते हो तो डी, डी का ही पता है तो उसी से ही हो जाएगा, डी का वन किसी का दिया ही नहीं हुआ, सही बात है, बाकी तो चेक करने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है। तो ऑप्शन अप्रोच से आपका आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, consider the given image, identify the one that is composed mostly of quartz sand. इनमें से क्वार्ट्ज कौन सा है भाई, ये आ-, आपको आइडेंटिफाई करना है देख के। तो बताइए मेरे को कि इनमें से क्वार्ट्ज कौन सा होगा।
इनमें से क्वार्ट्ज सैंड की फोटो कौन सी है ये बतानी है आप लोगों को देखकर ही। दिखाई तो I hope proper दे रहा होगा ना, क्लियरली दिख रहा होगा सबको। अगर कोई इश्यू है तो मैं जूम करके अलग से आपको कर दूंगा इसको, ठीक है, बट मेरे हिसाब से सबको प्रॉपरली दिख रहा होगा। ट्वेल्थ का डी आ रहा है, अजय का आ रहा है डी, सौरभ बोल रहे हैं बी, मोहम्मद असद बोल रहे हैं डी। क्वार्ट्ज बताना है भाई। क्वार्ट्ज इनमें से कौन सा होगा, जल्दी बताओ। ट्वेल्थ का आंसर क्या आ रहा है भाई बाकी बच्चों का? तो ये क्या लग रहा है, ये मार्बल जैसा नहीं लग रहा, जैसे मार्बल के आपके पत्थर होते हैं, मार्बल जैसा है ये। ये आपको लग रहा है लगभग मेरे हिसाब से, मतलब मेरे मुताबिक ये ग्रेनाइट जैसा है, ठीक है, ग्रेनाइट जैसा। और ये आपको ये सैंडस्टोन जैसा लग रहा है, सैंडस्टोन जैसा। और मेरे हिसाब से ये क्वार्ट्ज सैंड हो जाएगा, ठीक है, क्वार्ट्ज सैंड, क्वार्ट्ज सैंड। हाँ Aditya very good, A answer यही है, ठीक है। तो फोटो के हिसाब से आप ये लगभग यहाँ पे रहता है आंसर। चलिए थर्टींथ का बताइए भाई, थर्टींथ का बताइए। After analysing a flow meter you observe that it has enough straight pipe lengths before and after the meter. What is the major reason behind these pipe lengths? मतलब आप जब फ्लो मीटर देखते हो तो उसके, मतलब फ्लो मीटर आपने देखा तो इसके आगे और पीछे आपकी पाइप लेंथ रहती है, तो इसका रीजन क्या है ये और ये जो आपने पाइप लेंथ दी हुई है इस पाइप लेंथ का रीजन क्या है फ्लो मीटर के आगे और पीछे देने का, बताइए। Minimize the choking under high flow conditions, dampen pipe vibrations generated near elbow, या फिर amplify the Coriolis, uh, Coriolis effect for better rangeability, या फिर stabilize the flow profile within the flow meter. बताइए थर्टींथ का आंसर बताइए कि क्या आ रहा है भाई। थर्टींथ क्वेश्चन का उत्तर क्या आ रहा है, कृपया जरा कमेंट करके बताएं। बताओ भाई।
चलो आपको दिखा देता हूँ ना फ्लो मीटर कैसा होता है। ये होता है देखो फ्लो मीटर, ये हमने फ्लो मीटर लगाया हुआ ना, तो इसके इधर और इधर ये हम क्या करते हैं, थोड़ा सा मतलब पाइपलाइन, पाइप लेंथ जो है वो छोड़ देते हैं। तो इसका इफेक्ट पूछ रहा है बेसिकली कि क्यों छोड़ते हैं। बताओ बताओ जल्दी से कमेंट करके। Minimise choking under high flow condition. Official answer key कब आएगी? आ तो चुकी है यार सौरभ, ऑफिशियल आंसर की आ चुकी है, ठीक है, ऑफिशियल आंसर की आ चुकी है, आप चेक कर सकते हो। थर्टींथ का आंसर आ रहा है ए, और मनीषा का आ रहा है डी, आदित्य बोल रहे हैं ए, मोहम्मद असद का रिट्रैक्ट कर दिया है, सौरभ बोल रहे हैं ए। ए क्या है? मिनिमाइज चोकिंग, नहीं चोकिंग के लिए नहीं किया जाता, ये स्टेबलाइजिंग के लिए किया जाता है, ठीक है, स्टेबल टर्बुलेंस रिड्यूस करने के लिए basically, stabilise the flow profile within the flow meter, stabilise करने के लिए किया जाता है, टर्बुलेंस कम हो जाए ताकि। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ बताइए। Dash is the term used to define a brick cut in such a manner that it, uh, its one long face remains uncut. मतलब ईंट को जब हम, मतलब कट जो हम लगाते हैं ईंट के अंदर, तो हमारी जो लंबाई है, जो लॉन्ग फेस है वो आपका अनकट रहे, इस वाले कट को क्या बोलते हैं? क्यूएन, टेम्पलेट्स, कॉपिंग या फिर क्लोजर, बताइए। Dash is the term used to define a brick cut in such a manner that its one long face remains uncut. बताइए। सही विकल्प से रिक्त स्थान की पूर्ति करें। डैश एक ब्रिक कट को परिभाषित करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला शब्द है जब ईंट का एक तरफ का लॉन्ग फेस बिन कटे रहता है। फोर्टीन्थ का आंसर आ रहा है डी, अभिषेक का आ रहा है A, Q N, Aditya D, Ajay A, Manisha D, Aditya बोल रहे हैं क्वीन क्लोजर। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे। क्लोजर होता है बेसिकली, क्यूएन क्लोजर नहीं होता अभिषेक, वो, वो, अ, क्वीन क्लोजर होता है, ठीक है। नहीं आई अभी, नहीं आ गई है यार मेरे हिसाब से तो आ चुकी है, एक बार चेक कर लेना आप, ऑफिशियल आंसर की शायद आ चुकी है। ये देखो क्वीन क्लोजर आपका कौन सा है इनमें से, ये वाला, ठीक है। क्वीन क्लोजर आपका ये वाला है कि जब आपकी पूरी ईंट जो है ये, ये आधे में काट दी, ठीक है, ये पूरी लेंथ इसकी एज it is बची हुई है। तो ये फिर से आपका थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा मुझे। चलिए भी मैच the following के क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए हैं पेपर के अंदर। लेवलिंग स्टाफ के रिस्पेक्ट में हमें ये मैच करने हैं, अच्छा क्वेश्चन है ये।
बताइए। सेल्फ रीडिंग स्टाफ, देखो ये है एक, एक तो हमारा ये है जो मैच करना है हमें, दूसरा है सॉलिड स्टाफ, तीसरा है टेलीस्कोपिक स्टाफ। ये बड़ा उटपटांग सा इन्होंने फॉर्मेट किया हुआ है ना यहाँ पे। <clears throat> अभी देखा है मैंने। ओके, देख, देखते हैं यार, म-, मेरे हिसाब से तो शायद आ चुकी है यार, अ, अगर नहीं आई है तो एक बार चेक कर लेना एक बार, ठीक है? क्लास के बाद, अ, मैसेज करना मेरे को, तो वो आपके खैर लॉगिन करने के बाद ही पता चलती है। आंसर पंकज का आ, आ भी गया। अच्छा डी, पुराने का तो नहीं दिया कहीं? बताओ क्वेश्चन कौन सा ये, क्वेश्चन नंबर तो देख लें जरा। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन, फिफ्टींथ का आंसर आना चाहिए सब बच्चों का भाई। फिफ्टींथ क्वेश्चन नंबर का आंसर बताइए। Self reading staff, telescopic staff और, अ, टारगेट स्टाफ और self reading staff, solid staff, ये सारे आपके स्टाफ हैं। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा आंसर करेक्ट होगा। बताओ बताओ जल्दी से भाई, आंसर दो यार। इसमें अगर आपको बी और डी का भी पता है ना, पेपर टफ था अभी तक तो। खैर बीच में दो चार एक दो क्वेश्चन नहीं आया है जो मतलब ठीक अच्छे लेवल का है, बाकी तो अभी तक तो खैर इतना कुछ टफ अभी आया नहीं है। अच्छा आ गया आंसर, सी आ रहा है और डी आ रहा है। सी और डी में अलग अलग आ रहे हैं फिर तो। ए का three, reading are always taken, self reading. अच्छा बी का आ रहा है वन, हाँ बी का वन होगा और बी का फोर नहीं है, ठीक है। बी का तो वन होगा ये, और टारगेट वाले में क्या होता है, मूविंग, अ, रहता है ये, ये मूविंग, ये हमारा टारगेट का रहेगा। डी का होगा टू और बी का होगा वन, कौन सा है ये? बस आंसर बी।
खत्म काम। इतना ही, एक दो ही चेक करना होता है, सारे चेक नहीं करने होते, ठीक है। या आपको यहाँ पे ये पीडीएफ मतलब मिल जाएगी तो उसके अंदर आपको मिल जाएगा कि टारगेट स्टाफ क्या होता है। बस ये याद रख लेना, टारगेट स्टाफ के अंदर आपकी रीडिंग्स जो है मूव करती रहती हैं, और सॉलिड स्टाफ आपका तीन मीटर का होता है, इसके अंदर सिंगल रीडिंग होती है, ठीक है, तीन मीटर का होता है। टेलीस्कोपिक के अंदर आपके ये तीन पीस का होता है, मतलब जो आपको दिया हुआ है ना टेलीस्कोपिक के अंदर ये जो तीन पीस दिए हुए हैं ये, ये वाले, ठीक है, तो सी का फोर ही होगा ना इसमें, हाँ, तो ऑटोमेटिकली मैच कर जाएँगे। बाकी एक दो मैच करना होता है, ज़्यादा नहीं करना होता बस। सिक्सटींथ का आंसर बताइए। Dash refers to the dispersion of solid और liquid particles of microscopic size in the air. <clears throat> हवा में सूक्ष्म आकार माइक्रोस्कोपिक साइज के ठोस या तरल कणों के फैलाव को संदर्भ कह, करता है, बताइए। अच्छे से दिखाई नहीं देता? अच्छा, पीडीएफ जस्ट क्लास की एंड होती दे दीजिएगा, ठीक है ठीक है भाई, ठीक है, क्लास खत्म होते ही शेयर कर देता हूं मैं, कोई दिक्कत नहीं। अभी तो क्लियर दिख रहा है ना? सिक्सटींथ का बताओ आंसर क्या है। Dash refers to the dispersion of solid और liquid particles of microscopic size in the air. A answer आ रहा है और सी भी आया है। सी किसका आ रहा है? असद, मोहम्मद असद का सी क्या है? रेडियो एक्टिव कंपाउंड। नहीं नहीं, रेडियो एक्टिव तो नहीं होगा मोहम्मद, ठीक है। आंसर आपका एरोसोल्स होता है, ठीक है, एरोसोल्स, ये देख लो, एरोसोल्स, ये होते हैं एरोसोल्स। सेवनटीन्थ का बताइए भाई अब। Identify the option that correctly completes the below statement. Horizontal distances obtained by tacheometer, tacheometric observation dash. आपके टैकियोमेट्रिक ऑब्जर्वेशन से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो मेजर किए जाते हैं, क्या उनको स्लोप करेक्शन की जरूरत है, पुल करेक्शन की जरूरत है, इनमें से कोई करेक्शन की जरूरत नहीं, या फिर दोनों करेक्शन? बताओ भाई। टैकियोमीटर, हम्म, फॉग डस्ट मिस्ट, बिल्कुल। अब धीरे धीरे लेवल हाई हो रहा है। <laughs> लेवल तो ऐसे ही होगा सौरभ, देखो एग्जाम के अंदर ऐसा ही होता है, हर लेवल के पेपर, अ, क्वेश्चंस आते हैं। अच्छा लेवल भी मिलेगा इसमें, कुछ बहुत आसान क्वेश्चंस भी मिलेंगे, हर तरह का होता है। तो एक मॉडरेट पेपर होता है, बाकी जब पूरे क्वेश्चंस कर लेंगे तो उसके बाद देखते हैं कि कैसा है पेपर।
सेवनटीन्थ का सी आ रहा है, do not require slope and pull correction. बहुत अच्छे भाई, सबका आ रहा है ना। क्या कैसे टूट के पड़े हैं ना, एक, एक इतनी देर बाद एक क्वेश्चन आया जो सबको आता था। बहुत अच्छे, हाँ हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, कोई करेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती हमें। वेरी गुड। ये बताओ, in the process of metallizing which metal is used in present practice of painting of bridges in Indian railways? हाँ चेन या टेप नहीं है इसलिए नो करेक्शन। वेरी गुड। ये बताइए भाई, मेटलाइजिंग, अ, के प्रोसेस के दौरान हमारे ब्रिजेस को पेंट करने के लिए किस मेटल का इस्तेमाल किया जाता है, ये बताओ। ब्रिजेस को पेंट करने के लिए किस मेटल का इस्तेमाल किया जाता है, बताओ भाई। सब लोग जवाब देंगे यार। एटीन्थ का सौरभ का ए आ रहा है, मनीषा का ए, जिंक एटीन, हाँ आदित्य का ए, असद का भी ए। वेरी गुड। जिंक का ही हमारा आता है जनरली, ठीक है, वेरी गुड। जिंक की कोटिंग करी जाती है, जिंक का पेंट किया जाता है। बहुत अच्छे भाई, हम्म, सबका सही है, वेरी गुड। नाइनटीन्थ बताओ, which would be the total, uh, what would be the uh, total pressure on a submerged block making an angle O with the fluid surface? Hmm, GI जो गैल्वेनाइज्ड आयरन, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छे। आपका टोटल प्रेशर कितना आएगा किसी भी, अ, पर्टिकुलर सबमर्ज्ड ब्लॉक का जो कि एंगल ओ बना रहा है फ्लूइड सरफेस के साथ में, ये बताओ भाई। Where A is the area submerged and X is the gauge pressure on an elemental area gamma H star and H star are the distance of centroid of the area from the free surface of the fluid. 19th का ए आया है, लॉक कर दिया जाए। बहुत अच्छे। बाकी बच्चे भी बताओ यार, एफएम का क्वेश्चन है ये। सबमर्ज्ड कंडीशन में आपकी बॉडी है इंक्लिनेशन पे, टोटल प्रेशर कैसे निकालोगे? मोहम्मद असद का भी आ रहा है यहाँ पे आंसर ए, पंकज का भी ए, सौरभ बोल रहे हैं B, X A sine O, मतलब थीटा की जगह ओ बोला हुआ इन्होंने, वही एक ही बात है, टोटल सेम ही रहेगा। हम्म, very good. X A total pressure पूछा हुआ इन्होंने, ठीक है, सबमर्ज्ड बॉडी के ऊपर। तो ये केस है बेसिकली, देख लेना बाद में।
अच्छा तो ये कल से फिर ऐसा कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, एक ही भाषा में कर लेंगे। दो भाषा में फिर थोड़ा स्क्रीन पे थोड़ा छोटा हो जाता है ना पेपर। कोई बात नहीं, मैं इसको जूम ही कर लेता हूँ, टेंशन को ले रहे हो, टेंशन लेनी ही नहीं यार। ये लो, arrange the following steps in ascending order of the removal of shuttering. इनको आप शटरिंग रिमूव करने के असेंडिंग ऑर्डर में लगाइए। बताओ बताओ। <laughs> आवाज बुलंद हो गई है। अरे यार गला बहुत दिनों तक खराब रहा है मेरा। बताइए आपकी ascending order of the removal of shuttering, भाई शटरिंग किसकी, मतलब कौन सा पहला पहले उतारा जाएगा, उसके बाद फिर कौन सा उतारा जाएगा, मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में सीक्वेंस बताइए यहाँ पे। अभिषेक का आ रहा है सी, सौरभ गर्ग का आ रहा है डी, पंकज का भी आ रहा है डी। डी में क्या बोल रहा है भाई? अच्छा वर्टिकल फेसेस की पहले, फिर सोफिट बी, फिर बाद में शटरिंग ऑफ बीम गर्डर, फिर लास्ट में हेवीली लोडेड शटरिंग। अच्छा मनीषा का भी डी, मोहम्मद असद का डी, वेरी गुड। बाकी बच्चे भी बताओ यार। हाँ डी आ रहा है सबका, very good. C A B D, ठीक है। पहले हम इसकी मतलब ये देखो टाइम भी दिखाई देते हैं, क्यों टेंशन ले रहे हो, ठीक है। जो आपके वर्टिकल फॉर्म वर्क होते हैं 16 से 24 घंटे में ही उतार सकते हैं हम इनको, ठीक है। उसके बाद 3 दिन में फिर आपके जो स्लैब लैब है, सॉफिट वर्क <coughs> है और soffit form work of beams, इनको <coughs> 7 दिन में, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे फिर हम ऐसा हटा सकते हैं। 21 बताइए, dash is prevented by the shear reinforcement in RCC. Shear reinforcement का इस्तेमाल करके हम लोग क्या चीज प्रिवेंट कर सकते हैं आरसीसी के अंदर? केविंग, टेम्परिंग, सुपर हीटिंग या फिर डायगोनल टेंशन, बताओ। आरसीसी के अंदर शियर रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करने के बाद हम किस चीज को प्रिवेंट कर सकते हैं? आरसीसी में शियर रीइंफोर्समेंट द्वारा डैश रोका जाता है। अरे वेरी गुड यार आदित्य, बहुत बढ़िया। वर्टिकल 16 से 24, बहुत अच्छे यार, बहुत बढ़िया।
ट्वेंटी फ़र्स्ट का आ रहा है डी। सौरभ, मनीषा, अभिषेक, सबका डी आ रहा है। पंकज का आ रहा है सी, मोहम्मद, अभिषेक, आदित्य, सौरभ, सबका। वेरी गुड भाई, डी आंसर। डायगोनल टेंशन को हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, ठीक है। बाकी तो वैसे भी रेलेवेंट चीज़ें हैं ही नहीं, तो आप मतलब रिमूव कर सकते हो बाकी ऑप्शंस को, ठीक है। ये बताइए अब आप, ascending order of radiation method, plane table के अंदर आपका रेडिएशन मेथड जब किया जाता है तो उसके हिसाब से इनको असेंडिंग ऑर्डर में लगाइए, करो भाई। <laughs> अरे थैंक यू सो मच, ठीक है। आंसर बताओ यहाँ पे, ए स्टेप है आपका, बी है, सी, डी, ई और एफ, छह स्टेप्स दिए हुए हैं, इनका सीक्वेंस बताना है आपको असेंडिंग ऑर्डर में। जब भी हम रिसेक्शन करते हैं तो रिसेक्शन के अंदर हमारा रेडिएशन, सॉरी रेडिएशन मेथड जब हम करते हैं रेडिएशन, तो रेडिएशन मेथड करते समय प्लेन टेबल के अंदर पहले कौन सा स्टेप किया जाता है, उसके बाद क्या करते हैं। सभी चार ऑप्शन में पहला स्टेप तो कॉमन है ए, मतलब सिलेक्ट करेंगे कोई भी O point so that all points to be located are visible from it. एक ऐसा पॉइंट सिलेक्ट कर लेते हैं जहां से सारे पॉइंट्स नजर आ जाते हैं। सबसे पहला तो ये पॉइंट किया ही जाता है। उसके बाद दोनों मतलब सभी में कॉमन है ई। ई क्या है, सेटअप करेंगे, टेबल करते हैं सेटअप हम ओ पॉइंट पे, लेवल कर लिया, पॉइंट ओ हमने मार्क कर लिया शीट के ऊपर, ठीक है। इसके बाद आपके ऑप्शंस जो हैं वो बदल रहे हैं। इसके बाद बताइए सी करेंगे, डी करेंगे, कौन सा स्टेप आएगा? स्टेप नंबर ई के बाद सी और डी है ऑप्शन, तो सी और डी में से देखो क्या है, सी और डी क्या है, mark the direction of magnetic meridian, और डी है सेंटरिंग द एलिडेट। बताओ बताओ जल्दी बताओ भाई, इतना समय नहीं लेना। सी आंसर आ रहा है सौरभ का, सौरभ गर्ग का आ रहा है। अच्छा दो दो सौरभ हो गए अब, ए भी आ रहा है और अभिषेक का आ रहा है सी।
बाकी बच्चों का क्या आंसर है भाई, बाकी भी बताओ। मनीषा का भी सी आ रहा है। देखो मैं आपको स्टेप्स दिखा देता हूँ यहाँ से, यहाँ पे मुश्किल है थोड़े से। देखो सबने सबसे पहले पॉइंट सिलेक्ट किए, उसके बाद setup and level the table, level कर दिया, फिर हमने पॉइंट सिलेक्ट किया शीट के ऊपर, ठीक है। फिर हमने क्या किया, पॉइंट रिप्रेजेंट ये किया, फिर make the, mark the direction of magnetic meridian, magnetic meridian की डायरेक्शन हमें मार्क करनी है, उसके बाद एलिडेट करना है, ठीक है। मतलब पहले दो स्टेप्स तो कॉमन थे, उसके बाद हमने क्या किया है, मार्क द डायरेक्शन, मतलब सी आएगा, ए और ई के बाद सी पॉइंट आएगा, और उसके बाद फिर हम क्या करते हैं, डी। तो ए ई सी और डी, ए ई सी और डी, ये हमारे ये दोनों कॉमन हो गए, ये दो पॉइंट्स ये कॉमन हो गए। इसके बाद डी के बाद फिर क्या किया जाएगा, एफ और बी में से चूज करना है हमें, एफ और बी में से join the points A B C D on the paper, या फिर, फिर है मेजर द डिस्टेंस। अब आप खुद ही बताओ एफ आएगा या बी आएगा पहले, बी करेंगे ना, उसके बाद फिर मेजर करेंगे डिस्टेंसेस। जब तक पॉइंट ही नहीं जुड़े होंगे तो डिस्टेंस कैसे कैसे मेजर करेंगे। हाँ बी आंसर सबका, हाँ बी बिल्कुल, वेरी गुड आदित्य। बी किसी का ही नहीं आया था मेरे ख्याल से ना, हाँ बी आंसर <laughs> किसी ने नहीं किया था, चलिए कोई बात नहीं। Question number thirty three, twenty three बताइए भाई, which among the following modes of measurement is true for calculating damp proof course. DPC के लिए इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? It is typically given in cubic metre, it is measured as per drawing stating thickness, the description must include framework, finishing, curing etcetera. C है it also includes the grouting. D है it has the volume of material as specified. बताइए भाई ट्वेंटी थर्ड का आंसर बताइए कि ट्वेंटी थर्ड का डीपीसी की रेफरेंस में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। डैम्प प्रूफ कोर्स की रेफरेंस में हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इनमें से? It is typically given in cubic metres, measured as per drawing stating thickness, thickness बता के इसकी ड्राइंग के मतलब अकॉर्डिंगली इसको मेजर किया जाता है। It also, it also includes the grouting, it has the volume of material as specified. बताइए। मनीषा का आ रहा है ए, मोहम्मद असद बी, अभिषेक बी, सौरभ बोल रहे हैं ए और आदित्य बोल रहे हैं बी, पंकज का भी बी, हाँ बी आंसर होगा इसका, ठीक है। क्यूबिक मीटर में नहीं मेजर किया जाता, ये हम थिकनेस से मेजर करते हैं, ठीक है, स्टेटिंग द थिकनेस, ठीक है, measured as per the drawing, drawing के अनुसार बना मेजर किया जाएगा और थिकनेस बताती बता दी जाती है। इसके अंदर फ्रेमवर्क, फिनिशिंग, क्योरिंग ये सब भी बता दिया जाता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ग्राउटिंग व्राउटिंग ये सब कुछ फालतू की चीज़ें हैं। ट्वेंटी थर्ड का आंसर हो गया और अब बात आती है ट्वेंटी फोर्थ की। Identify the ones that can be estimated using the centre line method. इनमें से सेंटर लाइन मेथड के द्वारा हम लोग किसका एस्टिमेशन कर सकते हैं ये बताओ। हेक्सागोनल का, सर्कुलर का, ऑक्टागोनल का, इन तीनों में से one and two, one and three, two and three या फिर वन टू थ्री, तीनों का। इनमें सेंटर लाइन मेथड के अकॉर्डिंगली हम किसका एस्टिमेशन कर सकते हैं ये बताइए। बताइए। सेंटर लाइन मेथड के द्वारा इनमें से मेजरमेंट हम एस्टिमेशन जो है किस पर्टिकुलर शेप का एस्टिमेशन कर सकते हैं बताइए भाई। ट्वेंटी फोर्थ का आंसर आ रहा है डी। डी क्या है? वन टू थ्री, अच्छा सभी का कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर्थ का आ रहा है ए, सौरभ तिवारी का। आदित्य बोल रहे हैं बी, वन एंड थ्री, बिल्कुल इसी आंसर का वेट कर रहा था कि कोई बी दे आंसर, बट किसी ने नहीं दिया। यार सर्कुलर देखो, हम कभी भी सेंटर लाइन मेथड का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? हेक्सागोनल है मान लो, एक दो तीन, ज़्यादा बन गई क्या, चार पाँच, इधर जोड़ देते हैं छः। अब इस तरह से अगर होता है तो इसकी अगर थिकनेस दिखाऊं मैं, ठीक है, मान लो ये है, तो ये इसकी थिकनेस है, इसकी सेंटर लाइन ये हो गई, ठीक है, सेंटर लाइन इसकी तो मेजरमेंट ली जा सकती है सेंटर लाइन की हेल्प से, लेकिन सर्कुलर को कैसे मेजर करेंगे? सर्कल में तो आपकी क्या सेंटर लाइन कैसे लूंगा, एस्टिमेशन कैसे निकालूंगा सर्कल के अंदर, नहीं निकाला जाएगा ना, तो आपका वन एंड थ्री आंसर हो जाएगा। हम्म आंसर नंबर ट्वेंटी फाइव बताइए भाई, ट्वेंटी फिफ्थ का आंसर बताइए। Consider a T beam structure for light loading of continuous beams, what is the range of ratio between its total depth with its total span. Total depth upon span की आपको रेशो बतानी है लाइट लोडिंग कॉन्टिन्यूअस बीम के लिए। <clears throat> बताओ बताओ, इतनी शांति कैसे हो गई? रजत का आंसर आ रहा है फिफ ट्वेंटी फाइव का डी। वेरी गुड यार, बहुत अच्छे। बाकी बच्चे बताइए। अभिषेक का आ रहा है डी, वेरी गुड। अब ना जो बच्चे UPSSSSC-JE के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं ना, तो देख लो लेवल आपका ऐसा आएगा। हाँ डी आंसर बिल्कुल सही, करेक्ट हो जाएगा आपका आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपकी देखो डी, मतलब आपकी जनरली जो एज्यूम करी जाती है वन बाई ट्वेल्व से वन बाई फिफ्टीन करी जाती है, लेकिन लाइट लोड्स के लिए वन बाई फिफ्टीन से one by twenty of the span हो जाएगी। हमसे लाइट लोड के लिए पूछा हुआ है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। हाँ डी आंसर आ रहा है ना सबका, बहुत अच्छे। अरे फिर से आ गया भाई ये मैच द फॉलोइंग का है क्या? नहीं मैच द फॉलोइंग तो नहीं है, बट ट्वेंटी सिक्स्थ है। क्वेश्चन क्या है ये देखते हैं। तीस जनवरी को, हाँ तीस जनवरी को है दो हज़ार अठारह वाला, बिल्कुल। ट्वेंटी सिक्स का जवाब दीजिए। Soil layer of depth H is divided into sub layer of thickness T to ease out the calculation of settlement of soil layer. You wish to calculate the final settlement by performing some operations on each thin layer. Which of the following option will help you to find the total settlement of the layer? एक मिट्टी को आपने अलग-अलग लेयर्स में बांट दिया, पतली पतली लेयर्स में, और आपको टोटल सेटलमेंट निकालनी है, तो आप उन पतली पतली लेयर्स की हेल्प से टोटल सेटलमेंट, फाइनल सेटलमेंट कैसे बताओगे, ये पूछा है। The difference of individual settlements of the various thin layers, the square of the individual settlement of the various thin layers, product of the individual settlements of the various thin layers, या फिर sum of the individual settlements of the various thin layers. Twenty sixth का डी आ रहा है आंसर आदित्य का। हम्म, ऐसा ही हो रहा है, क्या करें सौरभ, अब जेई के नाम पे एई के क्वेश्चंस, इसलिए जेई एई का कोई मतलब महत्व बचा ही नहीं है ना, इंपॉर्टेंस ऐसी कुछ अलग से डिफरेंशिएशन है ही नहीं। तो आप ये मत सोच के पढ़ा करो कि जेई का पेपर है, एई का पेपर है, कम पढ़ना है ज़्यादा पढ़ना है, किसी में कुछ भी पूछ सकता है भाई। आंसर बताओ भाई सब लोग।
आंसर बताइए जल्दी से। हम्म मनीषा का भी आ रहा है डी, वेरी गुड। बाकी बच्चे? <coughs> बाकी भी बताओ यार। चलो डी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। मतलब आपने क्या किया भाई, छोटी छोटी लेयर्स में, पतली पतली लेयर्स में डिवाइड कर दिया था, उन सब की जो जो इंडिविजुअल सेटलमेंट आएगी उन सबको जोड़ दूंगा तो टोटल कितनी आएगी वो पता चल जाएगी। तो वही चीज़ पूछी हुई है, बस थोड़ा सा स्टेटमेंट इतनी बड़ी दी हुई है तो इसलिए कंफ्यूजन हो जाती है दिमाग में। ये क्वेश्चन ऐसा है कि मेरे को नहीं लगता, मतलब मोस्टली बच्चों ने छोड़ा ही होगा, बहुत रेयर ही बच्चों को पता होगा, ठीक है। और अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, आप बहुत आगे हो दूसरे बच्चों से। बताइए, match the soil class with their respective description according to VOB slash C D I N अठारह तीन सौ डी I N दो हजार नौ। बताइए, क्लास सेवन क्लास फोर, ये यहाँ पे मार्क कर देता हूँ। क्लास सेवन सोइल है, क्लास फोर सोइल है, क्लास वन, क्लास वन और क्लास सिक्स, ये क्लासेस हैं आपकी और इनको आपको मैच करना है कि कौन सी क्लास किस मिट्टी को कहा जाता है। <clears throat> बताओ भाई, जवाब दो सब लोग। और मुश्किल नहीं है क्वेश्चन, अगर किसी ने कभी पढ़ा होगा तो हो सकता है याद आ जाए, अदरवाइज हाँ बस ये कि थोड़ा सा अलग है, नया क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट हो जाता है कि ये आपके लिए इम्पोर्टेंट बन जाता है भाई, ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, तो इसको अच्छे से पढ़ना क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, इनसे दोबारा दोबारा क्वेश्चन बनते हैं, मतलब इन्हीं में से कोई एक क्वेश्चन बन जाएगा आपसे, जैसे मैच the following में पूछा है ये, कल को आपको सिर्फ एक ही कोई क्लास दे दी जाएगी, उससे उसका क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। ट्वेंटी सेवन का बी, बी क्या है भाई, ए का three, hard to excavate rock करे, वेरी गुड यार। डी का आ रहा है आंसर और सी का है वन, नहीं नहीं नहीं, सी का फोर आएगा आंसर। आंसर अच्छा बी बोला है ना, हाँ बी तो फिर ठीक है, बिल्कुल सही, वेरी गुड, बहुत अच्छे। अगर सिर्फ इसका और इसका पता है ना, मतलब ये सात लेवल्स में जनरली सेवन क्लासेस में डिवाइडेड होती हैं, ठीक है, हाँ वेरी गुड, सेवन क्लासेस में डिवाइडेड होती हैं एक्चुअली। तो सात में से पहली और लास्ट का अगर पता है, सोइल क्लास वन है जो, वो होती है हमारी टॉप सोइल सबसे ऊपर की, और जो सोइल क्लास सेवन होती है ये होती है हमारी रॉक्स, ठीक है, जो कि दैट, अ, मतलब जो हमारे मतलब थोड़े से मुश्किल होते हैं हमें काटने वाटने, ठीक है, डिफिकल्ट टू रिमूव। अगर इनका ही पता है तो आपको आप कर लोगे। फर्स्ट हो गई आपकी टॉप क्लास और लास्ट सेवन होगी हमारी Hard to excavate rock. तो सी का फोर और ए का थ्री, ए का थ्री, सी का फोर, कोई कॉम्बिनेशन दूसरा है ही नहीं, ऑप्शन अप्रोच से हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, अभी बस ये याद रख लेना, इनके बीच की डेफिनेशंस आपको मिल जाएंगी पीडीएफ में। ट्वेंटी एट्थ बताइए, fill in the blanks with the correct option. The process to remove rust, mill scale oxidation and old paints with the use of high velocity impact of abrasives, sand and grit is known as surface washing, blast cleaning, manual hand cleaning या फिर फ्लेम क्लीनिंग। अपघर्षक, अपघर्षक के उच्च वेग प्रभाव के उपयोग से जंग, मिल स्केल और पुराने पेंट को हटाने की प्रक्रिया, प्रक्रिया को डैश के रूप में जाना जाता है, बताइए। अट्ठाईस का आ रहा है मोहम्मद असद का सी, मैनुअल हैंड क्लीनिंग। रजत का आ रहा है बी, ब्लास्ट क्लीनिंग। बाकी बच्चों का क्या आ रहा है भाई आंसर? बताओ बताओ जल्दी से, इतना समय नहीं लेना भाई। Aditya A, Manisha A, Saurabh A. A क्या है? सरफेस वॉशिंग, अरे नहीं, ब्लास्ट क्लीनिंग। किसने बताया था ब्लास्ट क्लीनिंग? सही आंसर दिया था, हम्म, रजत का आंसर आया था, ठीक है, वेरी गुड। ब्लास्ट क्लीनिंग बोला जाता है, ठीक है। हाई वेलोसिटी बोला हुआ है ना यहाँ पे, देखो इससे थोड़ा सा अंदाजा लगा लेते, हाई वेलोसिटी इंपैक्ट से आप क्लीन करते हो, तो हाई वेलोसिटी आपका मतलब ब्लास्ट एक तरह से उससे आपका होता है, ठीक है। Blast cleaning, removal of sand और scale from metal objects by impinging, impinging action of current और करंट ऑफ एब्रेसिव मटेरियल, ठीक है, मतलब बहुत तेजी से आप इसको प्रेशर थ्रू, प्रेशर के द्वारा रिमूव करते हो। Which of the following valves should, uh, you should use when you want the flow of water to be in one direction, considering it does not flow in the reverse direction as well? मतलब एक ही डायरेक्शन में आपको फ्लो करवाना है, तो इनमें से कौन सी वाल्व जो है वो इस्तेमाल करी जाएगी, कौन सी वाल्व हम यूज करते हैं कि आपका पानी जो है रिवर्स डायरेक्शन में ना जाए। Pressure relief valve, sluice valve, reflux valve या फिर एयर रिलीफ वाल्व, बताइए। सिंपल क्वेश्चन है, सबका आंसर आना चाहिए। ट्वेंटी नाइन्थ का आ रहा है सी, रजत वालियान का आ रहा है सी। बाकी बच्चे भी बताओ, मोहम्मद असद का भी आ रहा है सी।
अभिषेक जायसवाल का आ रहा है B reflux non returning check valve. हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छे, आज ही करवाया मैंने ना ये ऑफलाइन बैच में, आज ही करवा के आया था मैं। रिफ्लक्स वॉल, रिफ्लक्स वाल बोला जाता है, बिल्कुल ठीक है। रिफ्लक्स वाल यूनिडायरेक्शनल या फिर आपकी नॉन रिटर्निंग वाल होती है। फिर से आ गया हमारा मैच द फॉलोइंग, फिर से करते हैं जूम। चलिए भाई जवाब दीजिए। यहाँ पे एस्टिमेट से क्वेश्चन आया है आपका, detailed estimate, supplementary estimate, revised estimate और रफ एस्टिमेट। ठीक है, ये चार आपके एस्टिमेट्स हैं। तो इन चारों एस्टिमेट्स के अंदर बताइए कि कौन से एस्टिमेट में क्या होता है। पहला ऑप्शन दिया हुआ है estimate of additional works during the process prepare. ऐसे क्वेश्चन में ना मैं आपको बताता हूँ कि मतलब ऐसे क्वेश्चन में इतना उलझा मत करो, सारे सारे मैच मत किया करो, पहले ही देख लिया करो ऑप्शन में, मतलब सेम सेम से कौन से हैं और अलग अलग कौन से हैं, ऑप्शन देख लिया करो पहले, उसके हिसाब से फिर आ, मतलब कर लिया करो। एक दो ऑप्शन मैच, एक दो आ, मतलब देख लिया करो ऑप्शन, अगर वो मैच हो रहे हैं तो उसके हिसाब से अगर कोई आपका रूल आउट हो रहा है ऑप्शन तो अपना वहीं से काम बना लो। क्या क्या चल रहा है, कौन कौन से सब्जेक्ट ऑफलाइन में? ऑफलाइन में हाईवे और एनवायरनमेंट चल रहा है भाई। थर्टी का सी, अरे वाह अभी क्या आंसर सी में क्या है भाई, चला वो देखें जरा। ए का आ रहा है थ्री, डिटेल्ड का इंक्लूड्स डिटेल्ड, हाँ बिल्कुल ए का तो तीन होगा, बी का one supplementary estimate of additional works, very good, C का revise estimate for prepared when, हाँ बहुत अच्छे भाई, और डी का हो जाएगा टू, प्रिपेयर्ड फॉर अप्रोक्सीमेट, हाँ रफ एस्टिमेट, बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छे भाई। सी आंसर आ रहा है सब लोगों का, बताओ बाकी वो बाकियों का भी सी आ रहा है ना? हम्म, very good, C answer is the correct, very good. Thirty first question, fill in the blanks with the correct option. Dash is a preliminary inspection of the area to survey in theodolite traversing. इनमें से आपका थियोडोलाइट ट्रेवर्सिंग में सर्वेक्षण के लिए क्षेत्र का प्रारंभिक निरीक्षण प्रिलिमिनरी इंस्पेक्शन है डैश कौन सा होता है बताइए भाई। थियोडोलाइट ट्रेवर्सिंग के अंदर हमारा preliminary inspection area of the survey जो करते हैं वो क्या होता है, उसको क्या बोलते हैं? Selection and marking of station, measurement of traverse legs, computation, reconnaissance, बताओ। प्रिलिमिनरी इंस्पेक्शन हमारी एरिया की जो कि हम सर्वे करने वाले हैं थियोडोलाइट ट्रेवर्सिंग के अंदर, उसको क्या बोलते हैं?
हम्म रजत, आदित्य, मोहम्मद, मनीषा, सबका डी आंसर आ रहा है। वेरी गुड पंकज, बहुत अच्छे भाई। रिकॉनेसेंस सबसे प्राइमरी स्टेप, सबसे बेसिक स्टेप, सबसे पहले यही किया जाता है आपका रिकॉनेसेंस का। ठीक है, इससे पहले मैप स्टडी करते हैं, बट उसके बाद जो जनरली आपका आता नहीं है ऑप्शंस में कई बार, बट सबसे बेसिक आपका रिकॉनेसेंस ही होता है। थर्टी टू का आंसर बताइए। Out of the following options, what will represent the horizontal angle between magnetic meridian and true meridian? हम्म बताओ भाई, मैग्नेटिक मेरिडियन और ट्रू मेरिडियन के बीच का जो अंतर होता है उसको क्या बोलते हैं? काफी आसान क्वेश्चन है आपका, तो सब लोग जवाब देंगे। देखो अब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस भी आ रहे हैं ना जो आसान है, मुश्किल भी आते हैं आसान भी आते हैं, हर लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। अब ये क्वेश्चन आपके ऐसे हैं कि जो बहुत ईजी हैं, देखते ही क्वेश्चन हो जाएंगे। ये आपका ट्रू नॉर्थ, ये आपका ट्रू साउथ, ये magnetic north, magnetic south, true east और ट्रू वेस्ट। हम्म थर्टी टू का आंसर क्या आ रहा है भाई, जल्दी जल्दी बताओ। सी, सी क्या है? Declination, very good. तो ये आपकी क्या होती है बेसिकली, ये जो एंगल है थीटा, ये होता है डेक्लिनेशन। जो डेक्लिनेशन यहाँ पे दिखाई है वो कौन सी दिखाई हुई है, ईस्ट डेक्लिनेशन है या वेस्ट डेक्लिनेशन? बता दो ये भी जल्दी से। जो आपको यहाँ पे शो हो रही है ये ईस्ट डेक्लिनेशन है या फिर वेस्ट डेक्लिनेशन, जल्दी बताओ। जिन्होंने देख लिया बता दो, नहीं तो अगले क्वेश्चन पे आइए। ये काफी, मैं कह सकता हूँ ये काफी मतलब टफ क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन छोड़ने वाला ही था, ठीक है, ये करने वाला क्वेश्चन नहीं था। मेरा भी खुद दिमाग घूम गया था कि क्या पूछा हुआ है ये। हाँ, वेस्ट डेक्लिनेशन थी, वेरी गुड, बहुत अच्छे। ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर लेबोरेटरी, ये आप ये देखो, ये मैच the following में ही है, एक ये है सल्फर लेबोरेटरी नहीं है, ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर है। ये आपका मरकरी, हाइड्रोजन सल्फेट और फ्लोराइड्स, इन चारों को मैच करना है आपको। वेरी गुड भाई, सब लोगों ने बहुत अच्छे यार, सबने सही आंसर बताया है। अब इसका बताइए मैच करके यहाँ पे oxides of sulphur, mercury, hydrogen और फ्लोराइड।
अरे वाह, ए आंसर आ रहा है सबका। ए का फोर और बी का वन। नहीं पगले, ये नहीं है आंसर, ए नहीं होगा। ठीक है, मरकरी हमारा पावर मतलब कोल्स में और पावर हाउसेज में इनमें भी देखा जाता है। तो ढूंढते हैं, चलो आंसर हम भी। इसका तो बी का तो हो जाएगा फोर। पावर हाउस में और कोल्स वगैरह में हमारी मरकरी जो है वो नजर आती है। ठीक है, और इसके अलावा पेस्टिसाइड्स, चलो ये आ, कल करते हैं, ठीक है। मेरे को भी, मैं देखा था, ध्यान नहीं आ रहा मुझे भी खुद, तो करते हैं इसको। ये बड़ा एक्चुअली बहुत कंफ्यूजिंग था, ठीक है, क्योंकि सारे ऑलमोस्ट सेम सेम से ऑप्शन लगते हैं, तो ये कल के लिए छोड़ते हैं, कल कर लेते हैं इसको, ठीक है। पीटीओ क्वेश्चन है हमारा, please turn over. Thirty fourth का बताइए, question number thirty four. A single room of size five by six meter enclosed by 20 centimeter thick wall has to be constructed. The required foundation trench is 60 centimeter wide and 80 centimeter deep. Find the quantity of earthwork in excavation. बताइए। सिंपल क्वेश्चन है ये, आपको कैलकुलेट करना है बस। ये मतलब थोड़ा आ, मतलब अप्रोक्सीमेशंस पे भी कर सकते हो और डायरेक्टली भी निकाल सकते हो इसको। डी आंसर आ रहा है twelve point zero five cubic metre. Single room size दिया हुआ है आपको, पाँच बाय छः मीटर और enclosed by 20 centimetre thick wall has to be constructed. The required foundation trench is, foundation trench जो हमें बनाना है वो बनाना है 60 सेंटीमीटर चौड़ा है, 60 सेंटीमीटर वाइड। ये जो ट्रेंच है 60 सेंटीमीटर वाइड है और 80 सेंटीमीटर डीप। बताओ इसकी क्वांटिटी ऑफ अर्थवर्क क्या आएगी? क्वांटिटी ऑफ अर्थवर्क कितना आ रहा है निकल के भाई? वॉल्यूम निकालना है हमें, जल्दी बताओ, कैलकुलेट करिए जल्दी जल्दी जल्दी। डी आ रहा है 12.05। असल में ना ये तो, ये तो दोनों तो खैर बहुत दूर हो गए आंसर, तो ये तो आएंगे ही नहीं, तो बहुत दूर है, ठीक है, अंदाज़ा ही नहीं इनका। अब आपका 10.95 और 12 बहुत पास पास दिए हुए हैं, तो आपको कैलकुलेट करके ही देखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो वॉल्यूम ऑफ अर्थवर्क में कैसे निकाल लेंगे हम यहाँ पे, 0.6 इंटू 0.8 इंटू में जो एरिया आएगा, इसका एरिया कितना आया है लगभग हमारा, अप्रोक्स अप्रोक्स लिखता हूँ मैं यहाँ पे, छः इंटू पाँच तीस, तो ये आ गया तीस इंटू छः तीन अट्ठारह, आठ तीन चौबीस, चौबीस और लगभग आपका कैलकुलेट करके देख लेना यार कितना आ रहा है। तो ये 12.05 आ रहा है क्या? सबका यही आ रहा है कैलकुलेट करके, ठीक है। कैलकुलेशन करनी है आपको, मेरे ख्याल से 12.05 ही आएगा। अगर आपके पास कैलकुलेटर है तो आप कर सकते हो कैलकुलेशंस, और चेंज अगर आ रहा है तो मुझे कमेंट करके बताना। थर्टी फिफ्थ का आंसर बताइए, calculate the water required for the concrete mix in gallon if the water cement ratio is 0.6 litres per kg and 70 kg cement has been added, 1 US gallon equals to 3.78 litres. बताओ, बिल्कुल सिंपल कैलकुलेशन, मतलब सीधा ये तो सीधा ही सीधा मल्टीप्लाई करना है और कुछ नहीं करना। आंसर बताइए जल्दी से सब लोग कि हमारा यहाँ पे वाटर कितना रिक्वायर्ड है कंक्रीट मिक्स के अंदर। 11.66, 10.5, 9.7, 13.3। उत्तर बताइए भाई क्या आ रहा है। 5 क्वेश्चन और करेंगे आज, ठीक है, 40 क्वेश्चन करेंगे, बाकी का करेंगे कल। जल्दी जल्दी जवाब दो भाई।
ए आ रहा है ना, हाँ ए ही आएगा answer. Very good. 35 Saurabh A, बहुत अच्छे। कुछ नहीं करना, वाटर सीमेंट रेशो आपको दे रखी है कि वाटर सीमेंट रेशो क्या दी हुई है आपको, 0.6 सीमेंट दे रखा है तो वाटर निकालना है तो 0.6 इंटू सीमेंट, 0.6 इंटू 70 तो सात छिक बयालीस, तो लगभग 42 आपका, हाँ 42 लीटर्स आपका आ जाएगा। लेकिन ये लीटर्स में नहीं पूछ रहा, ये गैलन्स में पूछ रहा है, तो एक गैलन आपका 3.78 लीटर है, तो कितने गैलन्स आ जाएंगे, गैलन्स में आ जाएगा 42 डिवाइड बाय 3.78, ये आएगा लगभग 11.1 या 2 के आसपास आएगा, तो आंसर हमारा ए हो जाएगा। अच्छा हिंदी में ऑप्शन भी अलग, अलग दे रखा है, अरे वाह, हाँ तो हिंदी वाला चूज करते हैं भाई, वेरी गुड। हाँ 11.12 के आसपास आएगा आंसर, बिल्कुल बिल्कुल। ये गजब दे दिया भाई इन्होंने, ऐसे कैसे कर दिया, ये मैंने भी नोटिस नहीं किया था, ऑप्शन ही बदल दिया, बताओ। 36 का बताइए, which of the following term is not related to the tacheometric surveying. इनमें से कौन सी टर्म टेक्योमेट्रिक सर्वेइंग से रिलेटेड नहीं है? Multiplying and additive constants, subtends bar, stadia method, radiation method of surveying. ठीक है, बताइए इनमें से कौन सी टर्म हमारी टेक्योमेट्रिक सर्वेइंग से रिलेटेड नहीं है। ठीक है, not related बोला हुआ है भाई, बताओ जल्दी से, इनमें से कौन सी रिलेटेड नहीं है भाई टेक्योमेट्रिक सर्वेइंग से? Multiplying and additive constant, subtends bar, stadia method, radiation method of surveying, बताओ। डी आंसर आ रहा है, आदित्य, अभिषेक, वेरी गुड। हम्म, मोहम्मद असद, बहुत अच्छे। रेडिएशन मेथड किसका होता है? प्लेन टेबल का होता है ना, प्लेन टेबल सर्वेइंग में करते हैं। हम्म, वेरी गुड। 37 बताइए भाई, hydraulic lifts best depict the application of which of the following. Hydraulic lift आपका किस लॉ पे बेस्ड होती है, बस ये बताना है। Hooke's law, Pascal law, Saunders law, Lenz law, बताओ। हाँ जी सौरभ, डी है आंसर, बिल्कुल।
बताओ बताओ जल्दी से। हाइड्रोलिक लिफ्ट किस लॉ के ऊपर बेस्ड होती हैं? बी लॉक कर दिया जाए अभी आदित्य का। अभिषेक बोल रहे हैं डी। या ऊपर वाले का आंसर तो नहीं दे रखा कहीं वो? थर्टी सिक्स का, हाँ वही लग रहा है मुझे। सौरभ का आंसर भी आ रहा है यहाँ पे B, very good. Pascal's law हमारा लॉ होता है जो कि हाइड्रोलिक लिफ्ट होगी, हाइड्रोलिक ब्रेक्स हो गए, ये सारे हमारे किसके ऊपर बेस्ड होती हैं? पास्कल्स लॉ के ऊपर, ठीक है। हाँ वजन डालो लिफ्ट से उठा लो, बिल्कुल बिल्कुल। थर्टी एट्थ का बताइए, calculate the capitalised value of a property if it fetches a net annual income of 1500 and the highest prevailing rate of interest is 5%। जो UPSSSSC-JE के बच्चे तैयारी कर रहे हैं ना भाई, UPSSSSC-JE के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं 2018 वाले, ठीक है, उनको वो बिल्कुल इस इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन आपके लिए। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है, तो इसका कॉन्सेप्ट आप दिमाग में बिठा लो। और ये क्वेश्चन पेपर आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन भले ही आपका रिपीट ना हो, लेकिन कॉन्सेप्ट आपके रिपीट होंगे, टॉपिक रिपीट होंगे यहाँ से, ठीक है। तो वो आपको वही चीज़ यहाँ से उठानी है कि पेपर आ कहाँ से रहा है, ये चीज़ करना है बस। हाँ जी अभिषेक, वेरी गुड, आंसर सही है आपका थर्टी सेवन्थ का। अब थर्टी एट्थ का बताइए भाई सब लोग। कैपिटलाइज्ड वैल्यू आपको निकालनी है, कैपिटलाइज्ड वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी बताओ। फॉर्मूला हमारा होता है capitalised value into rate equals to income. Hmm, D answer आ रहा है यहाँ पे थर्टी थाउजेंड। वेरी गुड यार, बहुत अच्छे। बताओ बताओ जल्दी से, दो क्वेश्चन हो रहे हैं। डी आ रहा है आदित्य, वेरी गुड। बाकी सौरभ कहाँ है, कहाँ हो भाई, बताओ बताओ। हाँ Mohammad Asad, very good. D आ रहा है सबका, बहुत अच्छे। इनकम आपकी कितनी दे रखी है यहाँ पे, पंद्रह हजार। तो मतलब कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकालनी है हमें, तो इनकम अपॉन रेट हो जाएगा। तो इनकम अपॉन रेट, इनकम दे रखी है पंद्रह हजार, रेट दे रखी है हमें पाँच परसेंट, तो इंटू में हंड्रेड, तो ये हो गया हमारा पाँच तीन पंद्रह, तीन हजार और हाँ, तीन हजार, तीस हजार, ये तो लगभग तीस लाख हो गया। फिफ्टीन, अच्छा फिफ्टीन हंड्रेड है, मैंने फिफ्टीन थाउजेंड लिख दिया ना, हाँ फिफ्टीन हंड्रेड है। वही मैं सोच रहा हूँ गड़बड़ कहाँ हो रही है। हम्म, बिल्कुल, बहुत अच्छे। Thirty nine, second last question आज का, जल्दी से बताइए भाई। Which of the following lines connects the liquid state with liquid and solid state mixture? <laughs> ये तो कतई जहर क्वेश्चन दे दिया उन्होंने। ये, ये तो भाई, ये ऐसे दो तीन क्वेश्चन, ये तीन चार क्वेश्चन ना ऐसे होते हैं जो छोड़ने होते हैं, तो ये उन्हीं में से एक है, तो ये किसी को नहीं आता होगा। इसमें कैलकुलेटर की जरूरत नहीं थी सौरभ, ठीक है, बिना कैलकुलेटर के हो जाता है ये आपका। और आप खुद ही सोचो, हम पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो कैलकुलेटर तो वैसे भी अलाउड नहीं था, तो आपको सारे के सारे ये खुद ही करने हैं बिना कैलकुलेटर की हेल्प से। हाँ, थर्टी नाइन्थ का आ रहा है सी। नहीं, इसका आंसर आएगा लिक्विडस, लिक्विडस होता है, ठीक है, लिक्विडस होता है ये। लास्ट प्रश्न है आज का, क्वेश्चन नंबर चालीस। अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन काफी दिए इन्होंने, मतलब ये काफी टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, बहुत टाइम खा जाते हैं क्वेश्चंस। ऑप्शन हिंदी वाले में से देख लेना भाई, डी वाला, इसमें डी नहीं दिख रहा ना, तो यहाँ पे ऑप्शन देख लेना, यहाँ से स्टेटमेंट पढ़ लो। ये आपका, अ, असेंडिंग ऑर्डर में आपको सेट करना है compression test of brick. Brick का, अ, आप टेस्ट कर रहे हो, ब्रिक का आप यहाँ पे कंप्रेशन टेस्ट कर रहे हो और उसको आपको सीक्वेंस में लगाना है, ए बी सी डी और ई। ये आपके पाँच स्टेप्स हैं, इनको बताइए और आज की छुट्टी पाइए। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए भाई।
क्या आंसर आ रहा है बताओ बताओ, इतनी शांति हो गई है। बी आंसर आ रहा है। बी क्या है? ई, डी, अच्छा मोहम्मद असद का भी आ रहा है बी। ई डी, ई तो खैर सब में कॉमन ही है, एक पहले को छोड़ के, तो ई तो होगा ही। Bricks specimens are immerse in water at room temperature, ठीक है, चौबीस घंटे के लिए। फिर बोल रहा है डी, ठीक है, डी है, then remove the specimen and drain out any surplus moisture, ठीक है, इसको हटा दिया, रिमूव कर दिया। बी है इसके बाद से bricks are store under jute bags, नहीं, सी हो जाएगा, सी स्टेप है आपका, ये सी आंसर है, ई डी सी बी और ए। ठीक है, देखो आपके स्टेप्स मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे। ये चौबीस घंटे के लिए किया आपने, उसके बाद फिर आप क्या करते हो, आप मोर्टार प्रिपेयर करते हो, ठीक है, cement ratio one by one is to one का, उसके बाद में जूट बैग्स में आप इसको प्लेस करते हो, ठीक है। तो पहले आप वन इस टू वन का ये प्रिपेयर करोगे, उसके बाद में फिर ये स्टेप आएगा, सी के बाद आएगा बी, ठीक है, तो सी के बाद बी आना चाहिए था। तो ये आपका आंसर यहाँ पे कर देता हूँ टिक, आंसर सी हो जाएगा, करेक्ट आंसर is सी। आज के लिए इतना काफ़ी है, thank you so much, और बाकी का पेपर करेंगे कल डिस्कस, ठीक है, thank you. और पीडीएफ मैं भेज दूंगा आप लोगों को, पीडीएफ की टेंशन मत लो, अभी जस्ट अभी क्लास ख़त्म होते ही पाँच मिनट के अंदर अंदर मैं भेज देता हूँ, ठीक है। Thank you so much Saurabh, ठीक है, तो बाकी का करते हैं कल। चलिए, thank you so much, पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए।